नमस्कार दोस्तों, सिविल इंजीनियरिंग सपोर्ट के एक बहुत ही महत्पुन वीडियो में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपका दोस्त इंजीनियर अभिशेक सिंग, दोस्तों घर छोटा हो या बड़ा हो, उसमें दोस्तों आप देखते होंगे कि सेप्टिक टेंग की आवसकता तो पढ़ती ही पढ़ती है दोस्तों और साथ में एक सोकपिट की भी आवसकता पढ़ती है, तो सेप्टिक टेंग का वीडियो अल्रेडी हमारे चैनल पे है, सोकपिट का वीडियो अल्रेडी हमारे चैनल पे है, चुकि दोस्तों इसकी डहलाई हो चुकी है, तब बहुत ज़्यादा information में दूँगा तो उसको दोस्तों आप relate सायद नहीं कर पाएंगे तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि सोकपिट दोस्तों किस तरीके से बनाए जाती है यह तीन चेमबर वाला septic tank है हमारे चैनल पर अल्रेड़ी वीडियो है उसको जाकर के देख सकत अब चलिए आज मैं आपको बताता हूँ कि सोकपिट जो लाश्टि बनाते है शोकता गड़्ा उसको सुधीन दिम कहता है तो उसको किस तरीके से बनाया जाता है चलिए आज के इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले दोस्तो आपको किसी वी चीज को बनाने से पहले ये जानना बहुत ज़्यादा आवस्याख हो जाता है कि आखिरकार इसका काम क्या है जिसके चलते हैं दोस्तो इतना खर्च हो रहा है आखिरकार इससे फैदा किस तरह से लेना है सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं डाइरेक्ट इनलेट दोस्तो फर्स्ट वाले चेम्बर में आगा अगें सेकेंड चेम्बर दोस्तो दो चेम्बर क्या होते हैं कि आपस में दोस्तो नीचे से दोस्तो कट रहता है अरहाई फीट का ताकि सिर्फर सिर्फ पानी आया और पानी कहां जाया दोस्तो या तो आप उसको सोकपीट में डाल सकते हैं सोकपीट का काम क्या है दोस्तो कि पानी को जल से जल सोख लेना दोस्तो सेप्टिक टेंग की बनावाट सोकपीट से बिलकुल अलग होती है बिल्कुल plastering होती है उसके उपर पनना चरहाया जाता है दौस्तो मतलए बिल्कुल waterproof होता है वो ठीक है ना अंदर का पानी बाहर जाएगा ना बाहर का पानी अंदर जाएगा ना ही नीचे जाएगा ठीक है यह वाला जो portion यही सिर्फ शोकपीट का है, वो septic tank का है, वो सोकपीट का है, दोनों में आप बिल्कुल confuse मत कर जाईएगा, अब आप देख सकते हैं दोस्तों, चुकि उस साइड में हमारा इस तरीके के खाचे हम नहीं छोड़ सकते हैं, चुकि यहाँ पे आप जिस तरह से द यह देखिए, ठीक है, और साथिसान दोस्तों, उस साइड से जो दिवार है, उस पे भी आप देखना है कि खाचे छोड़ी गए, नीचे से बिल्कुल भी आपको दोस्तों PCC वगर अने करना है, यह मिट्टी जम गे, इसलिए साद आपको ना दिखना हो, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको ब्रिक सोलिंग करनी है, ठीक है, सिर्फ इंट बिछा करके सोलिंग कर, हमारा जो सॉलिड वेस्ट है दोस्तों उसी वाले चेमबर में लॉक हो गया, तो ऐसा नहीं है कि यह हमारे आसपास के एरियों को पुरा पॉल्यूट कर देगा, इसमें सिर्फ और सिर्फ दोस्तों पानी आएगा, ठीक है, सॉलिड वेस्ट नहीं आएगा, सिर्फ पानी आएगा जिसको दोस्तों बिल्कुल यह ग्राउंड ले लेगा और फिर से दोस्तों अंडर ग्राउंड वाटर क्या होगा कि फिल्टर होते हुए दोस्तों रिचार झाल झाल